बीएस एजुकेशनल महा विद्याले लखनव विश्य विद्याले से समबध छात्र छात्राओं के लिए उत्क्रष्ट शिक्षर संस्थान बीए, एमी, बीकॉम, एम्बीए वा अने कोर्सेस के लिए आज ही समपर करें खैराबाद, बिस्वारोड, पकरिया, सीतापुर, सत्थ 2023 के लिए प्रवेश प्रारंब हिंदू मुस्लिम एक्ता का प्रतीक कहा जाने वाला खैराबाद आवद की कमेशनरी रहा एतिहासी कजबा खैराबाद में दो मुहरम से ताजियादारी का सिलसिला शुरू होने के साथ मुसलिम समुदाय के नए साल की शुरुआत भी हुई दो महरम से महला रोजा दर्वाजा अलम का जलूस शद्धालो दोरा शद्धापूरवग निकाला गया तथा महलेवार अलम के जलूस शद्धालो दोरा निकाले गए शनिवार को दस महरम को एतिहासिंग मेला मैदान में कदीमी निर्धारित रास्तों से भारी पुलिस विवस्था के मद्द शद्धालवों के दोरा मातमी महौल में ताजिये निकाले गए जो कि मेला मैदान इस्थित करबला में देराथ सुपुर्दे खाक हो गए दोपहर को यूसुफ खान गाजी की दरगा के बाहर बने चबूतरे पर एतिहासि बावन डंडे का ताजिया दर्शनार्थ रखा गया जो कि देर शाम शद्धालवों दोरा मातमी महौल में उठाया गया मातम करते हुए ताजियों को पूरवर्ती इतिहास के अनुसार खैराबाद विसुआ मार्ग पर शद्धालवों के दर्शनाथ रख दिया गया 30 जुलाई को 11 महर्म का ताजिया दादा मिया की मजार के सामने से पूरी राद विश्राम करने के उपरांद शद्धालवों के दोरा प्राता 10 बजे पुना उठाया जाएगा जो कि महला शेक शराय कजियारा में बने चबूतरा के ऊपर शद्धालों के दोरा दर्शनाथ रख जाएगा महला मिया सराय ललिया पुरमार्ग होता हुआ देर शाम चार बजे लाको शद्धालों की उपसिति में मेला मैधान पहुचेगा जहां से मेला मैदान पुरिया के निकट से मातम प्रारंब किया जाएगा धैराबाद में महर्रम का सिलसिला 40 महर्रम तक चलेगा यह जानकारी 52 डंडा ताजिया कमेटी के सदर जावेद मुस्तफा टीटू खाने दी है ताजियों की सुरक्षा विवस्था में सियो सिटी सुशील कुमार सिंग वा थाना प्रभारी अर्विन कुमार सिंग मैपुलिस बल के साथ मुस्तैद नजर आए गुन्दला मौ समधता अखिलेश मिश्रा के नुसार कजबा और अंगाबाद में बड़ा ताजिया परंपरा नुसार सुरगी शरीफ एहमत की चौक से उठाया गया ताजिया जलूस बढ़ाई महला नई बाजार बस स्टॉप खिन्नी महला पूरानी बाजार होता हुआ कमई पुरुआ गाउं पहुचा खिन्नी महले में मर्शिया वा नोहे पढ़े गए करबला में गमगीन महौल में ताजिये सुपुर्दे खाक किये गए जहांगीराबास समाधाता राकेश कुमार नंद कैनुसार बारिश की बज़े से ताजियों को पॉलिथीन से ढखक करबला तक ले जाया गया जहां देर शाम गुर्खेत मेला मैदान पर ताजिये सुपुर्दे खाक किये गए ताजिया जुलूस में शामिल लोग गम करने के बजाए बीजे पर बज रहे गानों पर छूमते नज़र आए इस मौके पर एसो सदरपूर देवियापूर चौकी प्रभारी उपनीरी छक्रीश ब्यादोग हेट कांस्टेबिल अमरजीस सिंग विजय बहादूर सहित पुलिस बल सुरक्षा व्योस्था को लेकर मुस्तेयद रहा विजय रिपोर्ट आए इंडिया से कक्षा बाराता सत्र दो हजार तेस चौबिस के लिए प्रवेश प्रारम सुनहरे इवन प्रतियोगी भवशिकी ओर बढ़ते कदम सपनों को साकार करने का संकल 31 जुलाई दो हजार तेस तक एडमीशन शुल्क पुनित्या माफ खबर आपकी नजर हमारी देखते रहे आए इंडिया